Welcome to zero Se Genius Tak। इस video quiz test में हम आपसे पूछेंगे बिल्कुल एग्जाम लेवल के History के 20 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो ध्यान से खेलिएगा और देखते हैं आप इन 20 सवालों में कितने का सही आंसर कर पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, अमेरिकी गृह युद्ध के फलस्वरूप किसका अंत हुआ? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय। ज्यादा समय चाहिए तो आप video को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दास प्रथा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहां स्थापित की थी? सही आंसर है option number B, Surat. Question number next, बिना दुर्ग के एकमात्र सिन्धु नगर कौन सा था? सही आंसर है option number D, Chanhudaro. Question number next, निम्न में से किस घटना ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल सूबे का वास्तविक स्वामी बना दिया? निम्न में से किस घटना ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल सूबे का वास्तविक स्वामी बना दिया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बक्सर की लड़ाई। बक्सर की लड़ाई, और ये लड़ाई कब हुए थे? सत्रह सौ चौसठ में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, पुर्तगालियों का पहला वायसराय कौन था?
सही आंसर है option number C Francisco de Almeida. और ये वायसराय कब थे? 1505 में। ओके, नेक्स्ट सवाल है, दिल्ली के किस सुल्तान ने एक रोजगार विभाग, एक दान विभाग और एक परोपकारी चिकित्सालय की स्थापना की? सही आंसर है option number A Firoz Tughlaq. Question number next, स्वयं को दूसरा सिकंदर कहने वाला सुल्तान कौन था? सही आंसर है option number B Alauddin Khilji. Bharat के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय किसे जाता है? भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय किसे जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी पुर्तगालियों को। Question number next, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? सही आंसर है option number C Muhammad bin Tughlaq. Question number next, तीन प्रमुख राजनेता कौन थे जिन्होंने गुटनिरपेक्ष आंदोलन को शुरू किया? सही आंसर है option number D Nehru, Abdul Nasser, Marshal Tito. Question number next, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करते हैं। धन्यवाद। आगे सवाल है, सप्तवर्षीय युद्ध में कौन से दो देश शामिल थे?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी इंग्लैंड और फ्रांस। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यूनानी मिथक में अपोलो किसका देवता है? सही आंसर है, आपने देखा होगा अपोलो trauma, अपोलो hospital means चिकित्सा से संबंधित देवता अपोलो। क्वेश्चन क्या है कि यूनानी मिथक में अपोलो किसका देवता है? राइट आंसर है चिकित्सा के। Okay, question number next, शिया मुसलमानों का पवित्र नगर करबला किस देश में है? सही आंसर है option number B Iraq. Question number next, Leonardo da Vinci किस युग का प्रतिनिधित्व करता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी पुनर्जागरण का। Question number next, Adolf Hitler के लिए सामी विरोधी नीति का अर्थ क्या था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यहूदी विरोधी नीति। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, वाटरलू कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी बेल्जियम में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दिल्ली के निम्न सुल्तानों में से किसे इतिहासकारों ने विरोध का मिश्रण बताया है? दिल्ली के निम्न सुल्तानों में से किसे इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है?
सही आंसर है option number C Muhammad bin Tughlaq. Question number next, सुल्तान वंश की विशालतम अस्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था, ये किसने बनाया था या बनाई थी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अंग्रेजों ने निम्न स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार केंद्र स्थापित किए उनका सही कालानुक्रम क्या है? अंग्रेजों ने निम्न स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार केंद्र स्थापित किए उनका सही कला अनुक्रम क्या है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सूरत, उसके बाद मद्रास, उसके बाद बम्बई जो अब मुंबई हो गया, उसके बाद कलकत्ता अब कोलकाता हो गया। तो राइट आंसर है option number C. Okay, question number next, Sindhu घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता क्या थी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी व्यवस्थित शहरी जीवन। ये सवाल पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। आपके लिए एक नए सवाल है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में आतंकवाद विरोधी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने मित्रजनों में शेयर जरूर करिए। आप चाहे तो आई बटन पर क्लिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं। तो मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।